हे दोस्तों, अभी कुछ दिन पहले मैंने अपने YouTube community post पे एक क्वेश्चन डाला था और आपसे पूछा था कि आपके हिसाब से वो कौन सी फील्ड है जिसमें आने वाले टाइम में सबसे highest paying jobs होंगी। तो इसके ऊपर जो टॉप कमेंट्स आए, इनफैक्ट आप चेक कर सकते हो, ऑलमोस्ट 80% से ज्यादा जो कमेंट्स आए थे वो सारे के सारे टेक जॉब्स ही थे जो यूजुअली IT sector में आते हैं। और मैं भी इस चीज को खुद भी बोलूंगा कि हाँ, इवन I think आप में से मैक्सिमम लोग सही बोल रहे हो। इनफैक्ट जब भी कोई मुझसे पूछता है कि मुझे कौन से फील्ड में काम करना चाहिए हाई सैलरी के लिए, जॉब के लिए, तो मैं उन्हें टेक जॉब्स या फिर IT related he field choose करने बोलता हूँ। Because हाँ, मुझे ये तो नहीं पता है कि उनके स्ट्रेंथ और वीकनेसेस क्या है, लेकिन मुझे इतना तो पता है कि इन जनरल टर्म्स फ्यूचर के लिए ये field one of the safest and best field है जिसमें अगर वो मेहनत कर लेंगे अच्छे से तो वो बहुत पैसे कमा सकते हैं जॉब करके, वो भी बस कुछ सालों में। इनफैक्ट आपको पता है IT sector Indian GDP में बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन करता है। एग्जाम्पल 1998 में वो 1.2% of total GDP of India था और 2017 तक ये सेक्टर ने 7.7% ऑफ टोटल इंडियन जीडीपी बन गया, जो बहुत बड़ा नंबर है। और इसीलिए ही 2020 की एक रिपोर्ट के हिसाब से आज के टाइम में इंडिया में 4.36 मिलियन एम्प्लॉइज काम कर रहे हैं इसी सेक्टर में, और ये नंबर्स आगे बढ़ते ही जा रहे हैं। इसलिए ही मैं नॉर्मली किसी को भी यही सजेशन देता हूं कि ये one of the best option है करियर बनाने के लिए, जो आप ले सकते हो। नाउ इसी टॉपिक से रिलेटेड अभी मैं आपके साथ पांच ऐसे टेक जॉब शेयर करूंगा जो मेरे हिसाब से आने वाले टाइम में बहुत ज्यादा डिमांड में रहेंगे, जो बहुत अच्छी सैलरी दे सकते हैं आपको। स्पेशली जॉब नंबर फाइव जो है वो मुझे काफी इंटरेस्टिंग लगता है, सो उसे जरूर देखना और कमेंट करके जरूर बताना कि आपको क्या लगता है कौन से जॉब इनमें से सबसे ज्यादा डिमांड में होंगे फ्यूचर में। पांच में से पहला टेक जॉब जो आने वाले टाइम में बहुत डिमांड में रहेगा वो है फर्स्ट DATA SCIENTIST का जॉब। हार्वर्ड बिजनेस रिव्यू ने 2012 में DATA SCIENTIST को sexiest job of twenty first century बोल दिया था। Now DATA SCIENTIST होते कौन है? जैसे नॉर्मल SCIENTIST होते हैं वो एक्सपेरिमेंट करते हैं, न्यू न्यू चीजें फाइंड आउट करते हैं, वैसे ही जो DATA SCIENTIST होते हैं वो भी डेटा को ही स्टडी करते हैं, उससे रिलेटेड एक्सपेरिमेंट्स करते हैं, डेटा को देख के न्यू न्यू चीजें फाइंड आउट करते हैं। क्यों? Because आपको पता ही होगा कि आज के टाइम पे डेटा को the new oil भी बोला जाता है, because आज के टाइम पे वो सबसे ज्यादा वैल्यूएबल चीज बन गई है, जिसकी वजह से आप देखोगे गूगल, फेसबुक जैसी बड़ी-बड़ी कंपनीज के पास आज दुनिया भर का डेटा पड़ा है। कौन सा इंसान कहाँ रहता है, कहाँ जाता है, क्या काम करता है, क्या खाता पीता है, ऐसे ही कई सारा डेटा कंपनीज के पास रखा है, जिसकी वजह से ही वो एक एक इंसान को इजीली टारगेट कर सकते हैं। टारगेट उस इंसान को कोई स्पेसिफिक एड दिखाने के लिए हो या फिर इलेक्शन जीतने के लिए हो। आपको शायद पता ही होगा कि डेटा का इस्तेमाल करके वोटर्स को भी मैनिपुलेट किया जा सकता है, जिसके बारे में ही एक नेटफ्लिक्स सीरीज है the great hack नाम की, जो अगर आपने नहीं देखा है तो देख लो, उसके अंदर आपको काफी इंटरेस्टिंग चीजें पता चलेगी। नाउ अभी के लिए बात यही है कि पैसा हो या फिर पावर हो, आज के टाइम पे डेटा ये सारी चीजें हासिल करने के लिए बहुत काम की चीज है और इसीलिए ही DATA SCIENTIST आजकल बहुत डिमांड में भी है। ग्लासडोर ने 2016 से लेके ऑलमोस्ट हर साल तक DATA SCIENTIST को best job in America declare किया है। और बात बस यूएसए बाहर कंट्रीज की नहीं है, यूएसए और यूके के बाद हमारे इंडिया में ही सबसे ज्यादा ग्रोथ मिल रहा है DATA SCIENTIST को। एंट्री लेवल सैलरी यहाँ पे अराउंड आपको पांच से आठ लाख पर एनम मिल सकती है और सीनियर लेवल पे आपको ट्वेंटी लाख भी मिल सकता है। बट ऑब्वियसली DATA SCIENTIST बनना इतना आसान नहीं है।
आपको data visualisation, programming, math, statistics, machine learning, ये सारी चीजें भी सीखनी होगी, जिससे ही आता है हमारा अगला हाई पेइंग जॉब जो कि है machine learning engineer. Machine learning और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ये कहाँ कहाँ इस्तेमाल हो रहा है, इसका सच बोलूं तो ज्यादातर लोगों का आइडिया भी नहीं है। एग्जाम्पल, नेटफ्लिक्स की कोई भी मूवी या सीरीज का जो रिकमेंडेशन होता है वो इसके बेसिस पे ही होता है। आपका स्मार्टफोन जो आपकी शक्ल देख के ही अनलॉक हो जाता है, उसके पीछे भी MACHINE LEARNING है। सिमिलरली हमारा रोज का ट्रैवल करना भी MACHINE LEARNING पे काफी डिपेंडेंट है, चाहे उसका ओला उबर जैसी कैब बुकिंग एप्स इसका यूज करती है। गूगल मैप जो आपको बताता है ना, you are on the fastest route despite usual traffic, ये सब के पीछे MACHINE LEARNING है। सेल्फ ड्राइविंग कार्स जो फ्यूचर होने वाला है कार्स का, ये भी डीप लर्निंग और AI पे डिपेंड करती है। अब AI और MACHINE LEARNING ये सारी चीजों के बीच में डिफरेंस क्या है, इससे रिलेटेड आपको कंफ्यूजन हो सकता है, इसलिए मैं एक वीडियो का लिंक दे दूँगा जो आपको क्लियरली बता देगा कि AI, machine learning, data science, deep learning, ये सारी चीजों में डिफरेंस क्या होता है। वो वीडियो आप देखोगे तो समझ में आ जाएगा। अभी के लिए समझने वाली बात यही है कि MACHINE LEARNING engineers की डिमांड आने वाले सालों में बहुत बढ़ने वाली है और यहाँ पे भी जो एंट्री लेवल सैलरी होती है वो 5 से 8 लाख पर एनम तक मिलती है और सीनियर लेवल की सैलरी 20 लाख के ऊपर भी मिल सकती है। यहाँ पे स्किल्स में आपको probability, statistics, data analysis, system design, software engineering, ये सारी चीजें सीखनी होती है। थर्ड जॉब आती है software developer की। इंडिया में तीन चीजों की कभी कमी नहीं होती है, बॉलीवुड फैंस, क्रिकेट फैंस और सॉफ्टवेयर डेवलपर्स। गिटहब के हिसाब से दुनिया में 50 मिलियन सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स है और 2025 तक टोटल ये नंबर्स 100 मिलियन क्रॉस कर जाएगा। मतलब 3-4 साल में ही कोडर्स डबल होने वाले हैं। और हम सबको पता ही है कि इंडिया से हर साल कितने coding टैलेंट आउटसोर्स होते हैं, स्पेशली बेंगलुरु से, जिसे इंडियन सिलिकॉन वैली भी बोला जाता है। नाउ बेंगलुरु की ही एक ऑनलाइन टेक यूनिवर्सिटी है ScalerAcademy, जो सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स को coding स्किल्स इंप्रूव करने में बहुत हेल्प करती है। Scaler का मिशन है कि वो आने वाले सालों में world class software engineers produce करे, स्टार्टिंग विद इंडिया, और वो ये चीज करना स्टार्ट भी कर चुके हैं। पिछले साल ही Scaler ने इतने सारे स्टूडेंट्स प्लेस करे हैं अमेज़न में जितने इंडिया के सारे IITs मिलाकर भी नहीं कर पाए हैं। Scaler के जो स्टूडेंट्स होते हैं उन्हें एवरेज 270% तक की सैलरी हाइक मिलती है और वो इतनी बड़ी-बड़ी चीजें अचीव कर पा रहे हैं because Scaler traditional तरीकों से लोगों को नहीं सिखाता है। यहाँ पे जो लेक्चर्स होते हैं वो वन ऑन वन मेंटरशिप के साथ मिलती है, जो बहुत हाईली स्किल्ड इंजीनियर्स लेते हैं, ऐसे इंजीनियर्स जो ऑलरेडी टॉप कंपनीज में काम कर रहे हैं या फिर कर चुके हैं। और इसीलिए ही एकेडमी अप टू डेट और रेलेवेंट चीजें लोगों को सिखा पाती है एक हाई क्वालिटी एजुकेशन देते हुए। और इनकी one of the best thing जो मुझे ये लगी कि Scaler की एक डेडिकेटेड रिक्रूटमेंट टीम भी है जो स्टूडेंट्स को ऑन एवरेज 19.5 लैक्स पर एनम का पैकेज दिलवाती है और सीनियर इंजीनियर्स को तो वो अराउंड 39 लैक्स के पैकेजेस दिलाती है। इनकी यूनिवर्सिटी का जो हाईएस्ट पैकेज इन्हें मिला है वो एक स्टूडेंट को 1.5 करोड़ का मिला है और सच में ये बहुत अमेजिंग बात है। सो अगर आप भी ScalerAcademy से सीखना चाहते हो तो उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप इनकी फ्री क्लास एक जरूर अटेंड कर सकते हो।
Job number four, cloud architect. Cloud computing का यूज करके कोई भी इंटरनेट यूजर कहीं भी बैठे बैठे सॉफ्टवेयर, गेम्स और एप्लीकेशन एक्सेस कर सकता है, जो बेसिकली एक रिमोट लोकेशन पर स्टोर्ड होता है और जहां वो सॉफ्टवेयर एक्चुअली स्टोर्ड होता है उसे क्लाउड बोलते हैं। और क्लाउड की तरह ही ये इंडस्ट्री भी आसमान छू रही है। 2020 में ही क्लाउड कंप्यूटिंग इंडस्ट्री की वर्थ 4 बिलियन डॉलर से ज्यादा की पहुंच गई थी और 2025 तक इसकी वर्थ 9.5 बिलियन डॉलर तक पहुंचने वाली है। और प्रॉब्लम यह है कि आजकल क्लाउड कंप्यूटिंग प्रोफेशनल्स की जितनी डिमांड है उससे कम उनकी सप्लाई है। इसीलिए अगर आप इस पे भी ध्यान देते हो तो यहाँ से भी आपको फाइनेंशियल ग्रोथ और करियर ग्रोथ बहुत मिल सकती है। Cloud software engineers, cloud architect, cloud infrastructure engineers etcetera, ये सारे लोग बहुत high demand में रहते हैं और इससे रिलेटेड अगर आप स्किल सीख लोगे तो आपको 60% सैलरी हाइक मिल सकती है। और सच तो ये भी है कि इसके अंदर जो एक्सपर्ट्स होते हैं, जो बहुत हाई लेवल पे एक्सपर्ट होते हैं, उनको 70 लाख पर एनम की सैलरी भी मिलती है। बट अगेन याद रखो, सिर्फ सीजन्ड एक्सपर्ट्स को ही मिलती है वो salary. Job number five, blockchain engineer. आजकल अगर कोई भी क्रिप्टो करेंसी की बात करता है तो सबके कान खड़े हो जाते हैं, बट जिस टेक्नोलॉजी पर बिटकॉइन, इथेरियम और बाकी सारे क्रिप्टो करेंसीज बेस्ड है उसका नाम है ब्लॉकचेन, जिसके बारे में इतनी बात नहीं होती है। ब्लॉकचेन बेसिकली एक टेक्निक है डेटा को स्टोर करने की, वो भी डिसेंट्रलाइज तरीके से। मतलब कि यहाँ पे कोई भी एक सेंट्रल अथॉरिटी नहीं होती है जो सारी चीज को मैनेज करती है, जैसा आरबीआई करती है इंडियन करेंसी के लिए, नहीं, बल्कि यहाँ पे ग्रुप ऑफ कंप्यूटर्स होते हैं जो सारे डेटा को डिसेंट्रलाइज तरीके से स्टोर करते हैं अपने पास। आजकल काफी सारी websites, apps cloud based platforms पर डिपेंड करती है और वो सारी चीजें आने वाले टाइम में ब्लॉकचेन की तरफ ही स्विच करेगी। इनफैक्ट आपको पता है कि आजकल कंट्रीज ने भी अपनी वोटिंग्स को ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के बेस पे करना स्टार्ट कर दिया है, जिसकी वजह से बहुत फेयर इलेक्शंस हो सकते हैं और इसके अंदर गड़बड़ होने का चांस बहुत कम है। और अगर कुछ लोगों को लगता है कि ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का यूज करके कंट्री की वोटिंग आसानी से हैक की जा सकती है, तो नहीं, ऐसा होना बहुत मुश्किल है। Because इसके लिए एटलीस्ट जितने भी सिस्टम्स है उनमें से 51% सिस्टम्स को, कंप्यूटर्स को हैक करना होगा, जो कि नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। Because blockchain में क्या होता है कि हर एक कंप्यूटर दूसरे कंप्यूटर से कनेक्टेड होता है। और ये तो बस एक दो एग्जाम्पल दिए हैं, ब्लॉकचेन के ऐसे हजारों यूज हो सकते हैं। और क्योंकि ये टेक्नोलॉजी इतनी नई है, इतनी पावरफुल है, इसीलिए इसके अंदर करियर बनाना आपके लिए काफी फायदेमंद हो सकता है। नाउ इसके लिए आपको सीखना क्या पड़ेगा, इसके अंदर आपको अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए रिपल, इथेरियम, आर थ्री और बिटकॉइन टेक्नोलॉजीज की। एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताओ तो दोस्तों, सिर्फ बिटकॉइन इंडस्ट्री ही आज 1.3 ट्रिलियन डॉलर्स पर है, जो कि इंडिया की जीडीपी के ऑलमोस्ट हाफ है, और वो भी इतने अर्ली एज में। इसीलिए ही ब्लॉकचेन में करियर बनाना, आप ये भी बोल सकते हो कि पैसे छापने से कम नहीं होगा अगर आप इसमें अच्छे बन सकते हो तो। सो बस यही थे वो पांच जॉब्स जो मेरे हिसाब से आने वाले टाइम में बहुत डिमांड में रहेंगे और आपको बहुत पैसे कमा के दे सकते हैं। आपको क्या लगता है कमेंट करके मुझे जरूर बताओ। शेयर करें इस वीडियो को उन सभी लोगों के साथ जिन्हें हाई पेइंग जॉब्स की नीड है, जिन्हें राइट now career choose करने का मौका मिल रहा है। और जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया, अगर आप फ्री में Scaler Academy की एक क्लास अटेंड करना चाहते हो तो उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। अभी के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.